नमस्कार इंडिया 24-7 देख रहे हैं आपके साथ में हूँ दिवयतिवारी तो आज से हो गया है टीम मोदी का मेक ओवर प्रधान मंत्री मोदी ने अपनी कैबिनेट में 19 नए मंत्रियों को शामिल किया है एक मंत्री प्रकाश जावडेकर को प्रमोशन दिया गया है कैबिनेट में मोदी समेथ 83 सदसे हैं और अब सबसे हिवा मंत्री अनुप्रिया पटेल है यूपी से सांसद अपना दल के अनुप्रिया पटेल 35 साल की है तीन मंत्रियों ने अंग्रेजी में शपत ली जैसा की माना जा रहा था कि 75 साल से उपर के नेताओं को मंत्री नहीं बनाया जाएगा ऐसा ही हुआ महराश्य से आने वाले आरपियाई नेता रामदास अठावले जब शपत ले रहे थे तो अजीब हालात बन गए वो अपना नाम पढ़ना ही भूल गए राश्यपती ने उन्हें तीन बार टोका दोर बार खुद लाएने पढ़ी और शिफसेना कोटे से किसी को मंत्री नहीं बनाया गया आपको बता दे कि मई 2014 में सरकार बनने के बाद पिछला और एकलौता फेर बदल नवंबर 2014 में हुआ था इस बदलाव से पहले मोदी ने कहा कि इसे फेर बदल नहीं विस्तार कही है और कैबिनेट विस्तार की बड़ी बाते भी आपको बताते हैं वन और पर्यावरन राज्जी मंत्री प्रकाश जावडेकर का प्रमोशन हुआ है जावडेकर को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है इस विस्तार में जावडेकर अकेले कैबिनेट मंत्री है सबसे जादा चार मंत्री राजस्थान से बनाए गए है इसके बाद यूपी का नंबर है यूपी से तीन नई चहरों को मंत्री मंडल में जगे दी गई है यूपी में जातिय समिकरणों को साधा गया है एक दलित, एक OBC और एक ब्राह्मन को जगे दी गई है तीन में से दो महिलाएं भी हैं यानि एक तीर से कई निशाने लगाने की कोशिश की गई है वहीं पंजाब से किसी को नई टीम में शामिल नहीं किया गया है हाला कि सिख्य समोदाय के SS आहलू वालिया को मंत्री बनाया गया है लेकिन वो पश्यम मंगाल के दार्जिलिंग से सांसत है तो आपको बता दे की प्रधान मंत्री नरेंद मूदी की नई टीम बन चुकी है आज क्याबिनेट का विस्तार हुआ जिसमें सबसे जादा जगे जो दी गई है वो राजस्थान को दी गई है यानि की चार राज्यमंत्री राजस्थान से बने है और उसके बाद यूपी से तीन मंत्रियों को जगे दी गई है महिलाओं को भी खासी तरजिय दी गई है मैं मैं प्रकाश केशव जावडेकर इश्वर की शपत लेता हूं कि विधी द्वारा स्थापित भारत के सविधान के प्रती सची श्रद्धा और निष्टा रखूंगा मैं भारत की प्रभुता और अखंडता आक्षुन रखूंगा मैं संग के मंत्री के रूप में अपने कर्तोव्यों का सद्धा पुर्वका और शुद्धा अद्धकरण से निर्वाहन करूंगा तथा मैं भाई या पक्षपा अनुराय ग्या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती संविधान और विधी के अनुसार म्याय करूंगा मैं प्रकाश के शवजावडे कर इश्वर की शपत लेता हूँ कि जो विशे संग के मंतरी के रूप में मेरे विचार के लिए लाय जाएगा अथवा मुझे ज्यात होगा उसे किसी व्यक्ति या व्यक्तियों को तब के सिवाए जबकि ऐसे मंतरी के रूप में अपने करतों में उक्ते सम्यत निर्वहन के लिए आईसा करना आप एक्षित हो, मैं प्रतिक्षा तो आप प्रतिक्ष रूप से संच सूचित या प्रकट नहीं करूंगा M.J. Akbar, do swear in the name of court that I will bear true faith and allegiance to the constitution of India as by law established that I will uphold the sovereignty and integrity of India that I will faithfully and conscientiously discharge my duties as a minister of state for the union and that I will do right to all manner of people in accordance with the constitution and the law without fear or favor, affection or ill will I, M.J. Akbar, do swear in the name of court that I will not directly or indirectly communicate or reveal to any person or persons any matter which shall be brought under my consideration or shall become known to me as a minister of state for the union due discharge of my duties as such minister of state M.J. Akbar, do not yet मैं भे या पक्षपार्थ, अनुराग या द्वेश के बिना सभी प्रकार के लोगों के प्रती, सम्विधान और विधी के अनुसार न्याई करूँगी। तब के सिवाए जबकि ऐसे राज्य मंत्री के रूप में अपने कर्दवियों के सम्यक निर्वाहन के लिए ऐसा करना अपेक्षित हो, मैं प्रत्यक्ष अत्वा अप्रत्यक्ष रूप से संसूचित या प्रकट नहीं करूँगी। और इस वक्त हमारे साथ हमारे एडिटर वासंद्र मिश्री जी हमारे से जोड़ गये हैं। वासंद्र जी जिस तरीके से टीम मूदी का मेक ओवर हुआ है, इसको कितना बैलेंस हम देखें। देखें एक बात सच है कि जिन लोगों को मंत्री बनाया गया है, जादा तर लोग ऐसे हैं जिनकी छबी बेदाग हैं, पड़े लिखे लोग हैं, और अपने अपने छेतर में एक्सपोर्ट माने जाता हैं। राजनेतिक तोर पर भी अगर हम का हैं, तो बहुत सारे इसे लोग हैं, जिनका कि अपने समाज में और परने बिरादरी में एक अलग भाइचान हैं, और उनको मंत्री मंडल में सामिल करने से भारती जनता पार्टी को उन राजियों में राजनेतिक फाइदा भी मिलेगा। उदाराण के तोर पर अगर हम उत्तर प्रदेश की बात करें, तो उत्तर प्रदेश से अनुपरिया पटेल मोधी मंत्री मंडल की सबसे कौम उम्र की मंत्री हैं, लेकिन इसके अलवा जो उनकी योगता है कि वह बहुत एक पढ़ी लिखी महिला हैं, और उनके पिता भी जो अलग पाइचान काइम की थी, और अनुपरिया पटेल को मंत्री मंडल में सामिल करने से, जहां एक तरफ भारती जनता पार्टी को उत्तर प्रदेश के चुनाव में, उनके विरादरी का ओट मिलना और आसान हो जाएगा, वहीं दूसरी तरफ एक एबी संदेश गया है कि भारती जनता पार्टी के अंदर पहले से मौझूद जो कुर्मी पटेल विरादरी के लोग थे, उनके रेलिवेंस भी काफी हद तक कम हो गया है, चाहें वोम प्रकासिंग हों, या बिने कटियार हों, इस तरह के बहुत सारे नेता थे, जो की कुर्मी विरादरी से आते थे भारती जनता पार्टी में एक लंबे समय तक उनका काफी महत्तुपूर अस्थान रहा, लेकिन जिस तरह से नए लोगों के इंट्री हुई है, तो इसके साथ ही उन पुराने नेताओं की प्रासंगिक्ता पर भी सवालिया निशान खड़ा हो गया है, दूसरी तरफ दिल्ल से दो लोग मंत्री बनाए गए हैं, बिजय गोयल और एमजे अकबर, ये अलग बात है कि बिजय गोयल राजस्थान से राजसभा सदस से चुन के आए हैं, और एमजे अकबर मध्यपरदेश से राजसभा सदस से चुने गए हैं, लेकिन ये दोनों लोग दिल्ली में एक ब प्रजेक्ट किया गया और किरन बेदी को विजय गोहल को दिली की राजनीत से अलग किया गया था तब से विजय गोहल कुंठित बताए जा रहे थे और वे लगातार एक तरह से एक चुनवती बने हुए थे भारती जनता पार्टी नेत्रितों के लिए क्योंकि उनका मन बार दिली के अस्थानिये राजनीत में ज्यादा लगता था और वे दिली में ही सक्रियर आना चाहते तो उनको एंदरि मंधर मंडल में सामिल करके एक संदेश दिया गया है कि दिल्ली की जो लोकल पॉलिटिक्स है अब उसमें उनकी जो सक्रियता है वो कम रहेगी और उनकी जगा दूसरे लोगों को मौका दिया जाएगा विल्कुल वासुंदिश करना कि पंञाब से कोई मंत्री नहीं बना है शिवसेना का कोई मंत्री नहीं बना और सामिल किया जाए और साइद यही कारण है कि जब इन मंत्रियों का चाहिन हुआ ब्यक्तियों का मंत्री बनाएने के लिए तो पंजाब और महारास्ट में जो सिवसेना धड़े से जिन लोगों को मंत्री बनाया जाना था उनको जगह नहीं मिल पाई है इसका मतलब यह नहीं है कि बीजे पी या नरेंदर मोदी सिवसेना या अकाली दल को नजर अंदाज करना चाहते हैं लेकिन वहां अंदर उनी जो राजनी थी है लोकल लेबल पर महारास्ट और पंजाब की उसके मद्दे नजर साइद आम राय नहीं बन पाई होगी जिसके वज़े से उन लोगों को जगह नहीं मिल पाई है दूसरी खास बात एह है कि गुजरात को भी इसमें तरजी दिया गया है और मनसुक भाई जिस समाज से आते हैं उस समाज में मनसुक भाई की बहुत खास एक इज़त है और हार्दिक पटेल के अंदोलन के चलते गुजरात में भारती जनता पार्टी को एक कड़ी चुनवती मिल रही है और भारती जनता पार्टी के बारे में बताया जा रहा है कि नरेंद्र मोदी के दौर की भारती जनता पार्टी और आज जो वहां की मुख्यमंत्री हैं उनके दौर में जो भारती जनता पार्टी चल रही है उसमें जमीन आस्मान कांतर है तो इसके मद्दे नजर वहां से नए चेहरे को सामिल करके और पार्टी की जनाधार को और मजबूत करना और अपने वोट बैंक को बचाए रखना पार्टी के लिए एक बड़ी चुनावती थी जिसको की बाइलेंस करने की कोशिस की गई है जी चले बहुत बहुत शुक्रिया आपका वासंद्र जी हमारे साथ बातशीत करने के लिए तो नई टीम तो बन गई है लेकिन ये नई टीम अब किस तरीके से रफतार भरेगी आगे किस तरीके से काम करेगी यही देखने वाली अब बात होगी क्योंकि आने वाले वक्त में पांच आर्जों में विरान सबा चनाव भी है, 2017 में चनाव होना है और ऐसे में अब जब किये फेर बदल किया गया है तो ऐसे में जिनको जिम्मेदारी सौपी गई है, वो किस तरीके से काम करते हैं, किस तरीके से जो सरकार की योजनाय हैं, उनको जनता तक महुचाते हैं, य इस वक्त सामने आ रही है यानि कि मोधी मंत्री मंडल से पांच मंत्रियों की छुटी हो गई है। अपना इस तीपा भेश दिया है। यहां से देखिए किस तरीके से जब आज पहुंचे राश्पती भवन तो वो साइकल पर सवार थे जैसे कि हर बार जब वो संसत पहुंचते हैं तो साइकल से जाने के वज़े से ही सूर्ख्यों में रहते हैं। तो राज्य मंत्री के तौर पर आरजुन में एक वाले भी शपतली है। साइकल वाले सांसत के तौर पर ये मशुहूर हैं बीकानेर से सांसत है। और दूसरा आप तस्वीर देख सकते हैं मंसुखलाल मांडविया हैं जिन्होंने राज्य मंत्री के तौर पर शपतली है। गुजरात से राजी सबात सांसद हैं प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी की पसंद माने जाते हैं ये भी साइकल वाले मंत्री कहें जाते हैं देखी किस तरीके से ये साइकल में सवार होकर आज राश्टपती भवन पहुंचे थे दो तस्वीरे आपको दिखा रहे हैं साइकल के साथ किस तरीके से शपत ग्रहंट सम्हारों में पहुंचे थे ये आप तस्वीरे देख सकते हैं एक तरफ आरजुन मेगवाल हैं जिन्होंने राज्जी मंत्री के तौर पर आज शपत ली है और दूसी तरफ मंसुक लाल मान विया है तो ये देखिए अपने समर्थ को के साथ वो शपत ग्रहंट सम्हारों में शामिल होने के लिए पहुंचे थे और दूसी तस्वीर मंसुक लाल मान विया की है योकि गुजराथ से राज्यस सभा सांसद है और प्रधान मंत्री नरेंड मोदी की पसंद माने जाते हैं ये भी साइकल वाले सांसद के तौर पर मशूर है तो जहाँ एक तरफ लोग गाडियों का स्वाल करते हैं जो सांसद हैं वो गाडियों से पहुंचते हैं लिकिन इदो तस्वीरों को देखर आप अंगाजा लगा सकते हैं कि कितना साधरन जीवन ये लोग जीते हैं जिसके चलते ये लोग साइकल से शपदre ग्रहंट समहरो में शामिल होने के लिए दार्ष्ट पती भवन पहुंचोंगे अनुराग मोदी की नई टीम को किस तरीके से देखें कि यह वो लोग हैं जो बीजेपी की जो स्टेक्ट लीडेशिप थी उसमें यह रहते थे जो हाई प्रोफाइल सांसर थे उनको जगा नहीं दी गई अगर मुक्त प्रदिश की बात करें तो यहां पर योग्या जित्याद का नाम सामने आ रहा था और भी कई बड़े नाम सामन लगाया और जिन लोगों का अपने अपने एरियाज में वर्चत रहें अपनी जाती पर पकार रखते हैं वह तरांसर कराने की शमस्यार खैस हुआ हैं और अगर हम बात करें जिन मंत्रियों को हटा रहें उनमें एक तो राम साथर का नाम है निहाल चंद का नाम है और राम स इसके अरावा जो निहाल चन है उनके साथ अलग तरिक्री के विवाद रहे काफी विवादास्पट को मंत्री थे इसलिए उनको हटाया गया तो साफ चेहरों को जगा दी गई है और और जो जो लोग है अगर अगर के अजुकेशन के प्रफाइल की बात करें तो सभी लोग प पर निगत कर सामने आयता गये हैं अभी राम शंकर कठेरिया से हम लोगों ने बात कि थी ऑफिक और तुबा के वक्तों नहीं कहा कि जो पुरी तरह सा मंदूर है और किसी तरह कोई विरोद नहीं है लेकिन जो हमारे सोर्सें से बताते कि जिन लोगों मंत्रियों को हटाया इड है वह चैनल नहीं यह बनी वह कहा भी था कि उन्हें हटाया जा सता है क्या यह माना जो है जिस तरी के से लगातार वो बयान बाजी कर रहे थे वही बजे बनी उनकी स्तीफे की भी जिए बिलकुल लगतार बयान बाजी उल्टे सीधे जो बयान देना कहीं न कहीं वो हच्टने कार्मना इसके अलावा जो संगठन की तरफ से और सरकार की तरफ से जो मंत्रियों की कामकाज की समेश्ट के लिए उसमें भी उनके उपर कई तरह के आरोप लगे थे तो इसलिए उनको हटाये गया और अगर हम बात के ने विरोध कि कल भी हम लोगों ने इस बात की जानकारी में दर्शकों को दी थी कि विरोध बड़े सफ़र होगा लेकिन कि जो मंत्री है तो उनको भी कोई न कोई मंत्री साथ ते कर गया तो कहीं लोग जाने वाले वक्त में जब यह लोग बैठेंगे तो किस प्रका बैयान यह लोग देते हैं बिलकुल अनुराग और यह भी का जा रहा था कि पिचुतर वर्ष से जादा के जो लोगे उनको उन माने इसमें जिनकी है उनको जा सकता है लेकिन अगर हम उनकी बात करें तो उपने आपको बता दे कि सावालाल जाट को भी हटा दिया गया है पांच मंत्री मंडल से स्तिफा दे दिया है मनसुभाई वास्वा और M.K. कुंडरिया को भी हटाया गया है मोधी मंत्री मंडल से पांच मंत्रीयों की छुट्टी हो गई है